बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Today we will discuss how to edit video by using Power Director. तो आज हम सीखेंगे कि किस तरीके से हम लोग Power Director जो VideoEditor सॉफ्टवेयर है उसके ज़रिए अपनी जो वीडियोस हैं वो एडिट कर सकें। सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो प्ले स्टोर है प्ले स्टोर पे जाएंगे और प्ले स्टोर पे लिखेंगे Power Director. तो Power Director सामने आ गया। अभी जो Power Director है VideoEditor ऐप, ठीक है, साइबरलिंक कॉर्पोरेशन, ये आप देख रहे हैं कि ये सेवेंटी फोर एम बी का है। इसको मेरे पास ही पहले से ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, जिसके बाद इंस्टॉल नहीं वो पहले इंस्टॉल कर ले, देन उसके बाद इसको ओपन कर ले। ठीक है, ओपन करने के बाद आपके पास कुछ इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा जिसमें ये Power Director की एप्लीकेशन आ जाएंगी। मेरे पास बहुत सारे प्रोजेक्ट पहले से बने हुए हैं, लेकिन हम स्टार्ट किस तरीके से करेंगे, हम स्टार्ट करेंगे न्यू प्रोजेक्ट से। ठीक है, न्यू प्रोजेक्ट से हमने स्टार्ट किया। सबसे पहले प्रोजेक्ट का नाम लिखेंगे, जो भी वीडियो हो जिस टाइप की हो आप उसका नाम लिख दें। फॉर एग्जांपल हम यहाँ पर जो वीडियो एडिट करने के लिए जा रहे हैं वहाँ पर हम लोग पढ़ेंगे आई यू पी ए सी। ठीक है, ये नॉमेनक्लेचर है मल्टीपल बॉन्ड्स के, तो इसका हमने नाम रख दिया, जो भी आपकी फ़ाइल का नाम होगा नाम रख देंगे। देन इसके बाद इसको हम सेव कर लेंगे सिक्सटीन बाय नाइन के रेशो से। ठीक है, अब इसके बाद हमें सबसे पहले क्या करना है कि अगर आपने पहले से कोई थंबनेल बनाया हुआ है तो सबसे पहले हम थंबनेल की एडिशन करेंगे यहाँ पर। तो हमारे पास यहाँ पर अल्केन अल्काइन थंबनेल बना हुआ है, इसको राइट साइड पे देखेंगे, प्ले करेंगे। देखें प्ले का ऑप्शन सामने मौजूद है राइट साइड पर, प्ले करेंगे। प्ले में हम नज़र आ रहा है हमें ये डिफरेंट ऑप्शन निकल के आ गए। ये जो आपके पास थंबनेल है ये जूम आउट हो रहा है और ये क्या कहते हैं पूरे पैन में आ नहीं रहा, तो इस पर क्लिक करेंगे हम जो हमने अभी एडिशन की है। और लेफ़्ट साइड पर आपको सेकंड ऑप्शन जो रेड कलर का आपके पास डॉट डला हुआ है इसके साथ एक पेंसिल का निशान है, इस पर क्लिक करेंगे। ठीक है, यहाँ से आपके पास डिफरेंट टाइप के जो चीज़ें वो खुल जाएंगी। इसमें क्रॉप भी ऑप्शन है, पैन जूम का भी, duplicate, duration, colour, sharpness, flip, rotation और स्किन स्मूथनर का। इसमें पैन एंड जूम पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इसमें तीन पोर्शन खुल जाएंगे, नो इफेक्ट, रैंडम मोशन और कस्टम मोशन। हम कर देंगे नो इफेक्ट। नो इफेक्ट से ये होगा कि हमारे पास ये पूरा का पूरा जो थंबनेल था एज इट इज़ बना हुआ सामने आ गया जिस तरह हमारे पास मौजूद था। ठीक है, इसके बाद क्या करेंगे, फॉर एग्जांपल अगर आपने इसमें कोई एडिशन करनी है किस चीज़ की, कोई वीडियो वगैरह अपने चैनल का नाम डालना है, तो दोबारा लेफ्ट साइड पर आएंगे और सेकंड ऑप्शन है वीडियो का विद क्या म्यूज़िक, सेकंड ऑप्शन पे क्लिक करेंगे एक्सट्रीम लेफ्ट साइड, और यहाँ पर दोबारा हमारे पास पोर्शन खुल जाएंगे। इसमें देखें टॉप के ऊपर पिक्चर्स, मूवी और म्यूज़िक का ऑप्शन है, तो यहाँ पर वीडियो पे चले जाएंगे। वीडियो पे जाने के बाद हमारे पास ये ऑप्शन खुलेंगे। इसमें हम जाते हैं जहाँ पर हमारे पास एक वीडियो ऐड है, तो व्हाट्सअप वीडियो पे चले गए। व्हाट्सअप वीडियो पर मैंने पहले से अपने चैनल का एक बनाया हुआ है MFY Education. तो ये देखें अब ये बनता किस तरीके से है। फॉर एग्जांपल ये बनाने का तरीका भी बता दूंगा आपको मैं। ये बनाने का तरीका क्या है, सबसे पहले इंटरफेस से बाहर आ जाएं। इंटरफेस से बाहर आने के बाद हमारे पास एक और टूल होता है जिसको हम कहते हैं animate text animation. Text animation पे जाएं। टेक्स्ट एनिमेशन पे जाएंगे जैसे ही आप, तो इस पर क्लिक कर दें, जो आपके पास प्ले का ऑप्शन है। यहाँ पर जो आपको ऐड करना है वो ऐड कर दें। फॉर एग्जांपल मैं लिख रहा हूँ नॉमेनक्लेचर ऑफ मल्टीपल बॉन्ड्स, ठीक है। अब जैसे ही इसको प्ले करेंगे, प्ले करने के बाद डिफरेंट कैटेगरीज के अंदर ये नॉमेनक्लेचर ऑफ मल्टीपल बॉन्ड्स आ जाएगा। तो यहाँ पर हमने फॉर एग्जांपल ये सिलेक्शन कर ली इसकी इस तरीके से कि हमें ये बैकग्राउंड पसंद आ रहा है, ठीक है, ये बैकग्राउंड पसंद आ रहा है हमें, या और चेंज करना है इसको और कर सकते हैं। ये बैकग्राउंड हो गया इसका। अब बैकग्राउंड के बाद आपके बाद अपनी मर्ज़ी है कि इसका जो फॉन्ट किस तरह दें, डेयरिंग लाइंस, डिस्प्ले, ठीक है, कोटेड कर दें इसको, डैश कर दें, फ्रेम कर दें, पॉइंट ब्लैक कर दें, तो आइदर टॉप टू बॉटम इस तरह आ जाएगा, या कास्ट कर दें, ठीक है। तो जो आपके समझ में आ रहा है ब्लिंक भी कर सकते हैं। इसको हमने पॉइंट ब्लैक कर दिया। पॉइंट ब्लैक करने के बाद टॉप पर ऑप्शन है डाउनवर्ड एरो का, इसको क्लिक करेंगे और save as give G I F और सेव एज वीडियो, तो हमने सेव एज वीडियो कर दिया। सेव एज वीडियो करने पर ये जो आपकी वर्डिंग है ये वीडियो की फॉर्म में खुद ब खुद सेव हो जाएगी। देखें, सेव करने के बाद हम वापस जाएंगे Power Director के दोबारा इंटरफेस पर और लेफ़्ट साइड पर सेकंड ऑप्शन वीडियो और म्यूज़िक पे क्लिक करेंगे और इसमें दोबारा हमारे पास जो हमने एडिशन की है वो एनिमेटेड टेक्स्ट के अंदर क्लिक करने पर मौजूद होगा। यहाँ कहीं पर हमने नॉमेनक्लेचर ऑफ मल्टीपल बॉन्ड्स देखा था, तो nomenclature of multiple bond left side पर मौजूद है। हम इसको डबल क्लिक कर देंगे तो ये खुद ब खुद वीडियो में ऐड हो गया। देखें nomenclature of multiple bond as it is, जिस तरह हमने एनिमेटेड टेक्स्ट बनाया था इस तरह ऐड हो चुका है। अब इसके बाद हम चाह रहे हैं कि वो वीडियो डाल दें जो हमें एडिट करनी है, तो लेफ्ट साइड पे दोबारा जाएंगे, लेफ्ट साइड सेकंड ऑप्शन और इस पर क्लिक करने के बाद वीडियो देखेंगे। अगर आपने कैमरे से बनाई हुई तो कैमरे से वीडियो, और इसके बाद हमें एक वीडियो एडिट करनी है। फॉर एग्जांपल जो भी वीडियो एडिट करनी है उस पर डबल क्लिक करेंगे, ये वीडियो ऐड हो गई। वीडियो ऐड करने के बाद प्ले करके देखेंगे, हाँ भाई बिल्कुल प्ले चल रही है। अब देखिए, अब हम चाह रहे हैं कि इसमें थोड़ी सी एडिशन करवा दें, तो किस तरीके से, अब इसको क्लिक करें, सेलेक्ट करने के बाद लेफ़्ट साइड पे सेकंड ऑप्शन जो पेंसिल का है क्लिक करें। इस पर क्लिक करने पर डिफरेंट ऑप्शंस खुल जाएंगे। हमें वॉल्यूम इंक्रीज़ करना है तो वॉल्यूम पे क्लिक करेंगे, वॉल्यूम इंक्रीज़ कर देंगे इसका। राइट साइड पे एक्सट्रीम वॉल्यूम इंक्रीज़ और फेड इन फेड आउट करने का मतलब इनिशियली और स्टार्टिंग और एंडिंग में आपकी वॉइस स्लो से फास्ट हो जाएगी, ठीक है। <clears throat> अब इसमें हम चाह रहे हैं कि इसकी ब्राइटनेस हल्की सी इंक्रीज़ कर दें, तो ब्राइटनेस का भी ऑप्शन है। हमने ब्राइटनेस पर दोबारा गए, एडजस्टमेंट लिखा हुआ है, एडजस्टमेंट पे करेंगे और यहाँ पर डबल ब्राइटनेस पे क्लिक करने के बाद अब ब्राइटनेस, कॉन्ट्रास्ट, सैचुरेशन जो भी करना है आप कर सकते हैं। हमने हल्की सी इसमें ब्राइटनेस को इंक्रीज़ कर दिया। अब इंक्रीज़ करने के बाद इसको ओके कर दें, प्ले करना स्टार्ट कर देगा ये।
IUPAC system.
अब इसके बाद हम चाह रहे हैं कि भाई ये जो आ, हमारे पास वीडियो है इसमें कोई लोगो, कोई एनिमेशंस आ जाए, तो हमने यहाँ पे क्या कर लिया कि लेफ़्ट साइड से जो थर्ड ऑप्शन है, डबल लेयर बनी हुई है, लेयर पे क्लिक करेंगे। लेयर पे क्लिक करने के बाद हमारे पास चार ऑप्शन ओपन हो जाएंगे, टाइटल, वीडियो, इमेजेस और स्टिकर्स का। इसमें अगर हमारे पास इमेज है कि लोगो है किसी का, तो वो लोगो भी डाल सकता है। फॉर एग्जांपल इमेज पे क्लिक कर दिया मैंने, अब मेरे पास डिफरेंट चीज़ें आ गई हैं। लोगो अगर आपका पहले से बना हुआ है, इस तरह मैंने यहाँ पर लोगो ऐड कर दिया। लोगो ऐड दरमियान में आ जाएगा, तो इसको आप सेटल कर लें, स्मॉल करें, इसको छोटा सा करें और एक्सट्रीम राइट साइड पे लगा दें या लेफ़्ट साइड पे लगा दें, जैसे आपकी मर्ज़ी हो, ठीक है।
Bismillahirrahmanirrahim.
अब मैंने तो इस जो ये लोगो है इसकी मैंने वीडियो पूरी बनाई हुई है एनिमेटेड, ठीक है, वो भी ऐड कर सकते हैं। देखें इस तरीके से ये हमारे पास लोगो ऐड हो गया एक्सट्रीम राइट साइड पे।
Bismillahirrahmanirrahim. Today we are going to start.
अब मैं चाह रहा हूँ कि भाई मुझे ना क्या कहते हैं वीडियो ऐड करनी है कोई भी, तो कोई भी वीडियो भी इसमें ऐड कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल हमारे पास यहाँ पर ये वीडियो मौजूद है, बल्कि वीडियो हम चाह रहे हैं लेयर में ऐड कर दें, तो दोबारा इसको डिलीट करना पड़ेगा, सेलेक्ट करें और डिलीट कर दें, ठीक है। अब हमें लेयर में सेलेक्ट करनी है, दोबारा शुरू से आ जाएँ जहाँ से हमें ऐड करनी है और हमें ये लोगो हटाना है। इस लोगो की जगह पर इसी टाइप की मेरे पास वीडियो मौजूद है, तो अब यहाँ से वीडियो ऐड करनी है हमें, तो लेफ़्ट साइड से टॉप टू थर्ड पोजीशन के ऊपर लेयर का option, layer option video, video के बाद आपने जहाँ पर वीडियो ये सेव की हुई है वहाँ पर क्लिक करें। देखें ये हमने वीडियो ऐड कर दी। अब देखें वीडियो बिल्कुल दरमियान में चल जाएगी और ये मेरे जो लोगो है वो दरमियान में आ गया, लेकिन इसका बैकग्राउंड black आ रहा है, ठीक है।
Bismillahirrahmanirrahim. Today we are going to start nomenclature of multiple bonds by IUPAC system.
ये M F I education. अब इसको मैं यहाँ रोकता हूँ।
यहाँ पर हमारे पास कुछ रूल।
पहले रोकने के बाद पहले मैं इसकी पोजीशन डिसाइड कर लूँ किस पोजीशन पर रखना है मुझे। मुझे रखना है एक्सट्रीम लेफ़्ट साइड पर बॉटम में, ठीक है। अब इसको छोटा करना चाहूँ छोटा भी हो जाएगा ये, और इसको लेफ़्ट साइड पर एक्सट्रीम रखना चाह रहा हूँ बॉटम में मैं, ठीक है। और दूसरी बात ये कि मैं चाह रहा हूँ कि ये ब्लैक बैकग्राउंड हट जाए, तो इसको किस तरह हटाएंगे, दोबारा क्लिक करें आप इस लेयर के ऊपर जो आपने ऐड की थी और लेफ़्ट साइड से सेकंड ऑप्शन पे जाएंगे जहाँ पेंसिल बनी हुई है और इस पे चले जाएंगे हम क्रोमा की के ऊपर, जो टॉप से फोर्थ पोजीशन पर है फर्स्ट कॉलम में, क्रोमा की पे गए। क्रोमा की पे जाने के बाद हम चाह रहे हैं इसका बैकग्राउंड कैसा हो जाए, क्लियर। तो क्रोमा पे पहले क्लिक करेंगे जो क्रोमा की है, use picker to select a colour, और इसके बाद क्रोमा की बाहर लगा देंगे ब्लैक के ऊपर। आप देखें दो बार क्लिक करने पर ये क्रोमा के कलर क्या होगा, ब्लैक बैकग्राउंड गायब हो गया। अब हम चाह रहे हैं इसकी कलर रेंज बढ़ा दें, डी आयोनाइज कर दें, इसको करके देख लें हम, डी आयोनाइज वगैरह भी हो सकता है, इसकी कलर रेंज वगैरह भी बढ़ा सकते हैं हम, ठीक है। तो हमने इसको डी आयोनाइज थोड़ा सा कर दिया। प्ले करके देखें, प्ले करके देखने पे हमें देखें लेफ्ट side पर नज़र आ रहा है ये क्या हो गया, clean and clear M F I education.
Of multiple bonds by IUPAC system. यहाँ पर हमारे पास कुछ।
अब हम ये लेयर चाह रहे हैं, इस लेयर को हम आगे बढ़ा दें, तो इस लेयर को आगे बढ़ाने के लिए इसकी डुप्लीकेट कॉपी होती है। अगर ये ऐसा इमेज हम डालते इसमें तो वहाँ पर हम जब इसको एक्सटेंड कर सकते थे एक्सट्रीम राइट साइड तक, लेकिन हमने ऐसा इमेज नहीं डाला, ऐसा वीडियो डाला है, तो इस वीडियो के लिए डुप्लीकेट कॉपी करनी पड़ेगी इसकी। वो लेफ्ट साइड पर दोबारा जाएंगे सेकंड ऑप्शन पे, ठीक है, सेकंड ऑप्शन पे गए। सेकंड ऑप्शन पे आने के बाद डुप्लीकेट का ऑप्शन है, अगर आप एक बार क्लिक करेंगे तो एक बार डुप्लीकेट आएगा ये। तो हमें मालूम है कि हमारी वीडियो कितने तीन मिनट की है, चार या छः मिनट की है, उसके लिहाज से तकरीबन ये ये ऐड करते जाएं, छः आठ दस बार क्लिक करेंगे तो देखिएगा ये हमारे पास खुद ब खुद वीडियो के नीचे लेयर बनी हुई चलती ही चली गई। तो ये लेयर हमारे पास यहाँ पर आ गई। हमें दोबारा इसको एक्सटेंड करना है, दोबारा हम ऑप्शन सेलेक्ट करें, डुप्लीकेट पे जाएं और छः सात बार इसको क्लिक कर देंगे तो ये बॉटम में आके हमारे पास ये जो लेयर है वो डुप्लीकेट के ऑप्शन के साथ साथ बढ़ती चली जाएगी, ठीक है। तो ये टोटल छः मिनट की वीडियो है, तो हमें यहाँ पे लेयर बढ़ानी पड़ेगी। अब देखें लेयर ज़्यादा हो गई तो कोई मसला नहीं, लेयर पे क्लिक करें और लेफ्ट साइड पर डिलीट फोर्थ ऑप्शन है, डिलीट का ऑप्शन ही डिलीट कर देंगे, डिलीट। दूसरी लेयर और डिलीट करनी, हमने ये भी डिलीट कर दी। अब हम चाह रहे हैं कि इस वीडियो को आखिर में कट कर दें, तो हमने वीडियो चलाई, देखा कि यहाँ पे ख़त्म, तो हम यहाँ पर जो इस वीडियो को हमें कट करना है सबसे पहले सेलेक्ट करेंगे। देखिए ये स्केल सामने रखा हुआ है, लेफ्ट साइड से थर्ड ऑप्शन है एक मार्कर, कट मार्कर का ऑप्शन है, ये असल में वीडियो कट करने का है। तो वीडियो कट पर हम इस पर क्लिक कर देंगे, ये वीडियो कट हो गई। और इस पोर्शन को हमें डिलीट करना है, दोबारा सेलेक्ट करेंगे एक्सट्रीम राइट वाले पोर्शन को <clears throat> और इसको हमने डिलीट कर दिया। और जो वीडियो बाहर निकल रही है इसको या तो इसको अंदर कर लें इसको, या तो इसको कट भी कर सकते हैं। अब इसके बाद हम चाह रहे हैं कि भाई अपना कोई आखिर में जो ऐड वगैरह है वो चला दें, तो दोबारा हमने वीडियो सेलेक्ट की, हमारा ये बना हुआ है thanks watching का, तो हमने राइट साइड पर ये कम्प्लीटली वीडियो चला दी जिसके अंदर thanks for videos या यूट्यूब चैनल के बारे में आ गया thanks for watching, ठीक है। तो ये तो हमारे पास लेयर फॉर्मेशन हो गई। अब इसमें एक चीज़ और हम कर सकते हैं, वो क्या भाई कि अब इसके अंदर हमें एनिमेशंस डाल दिए हैं। देखें ये जो वीडियो एक साथ कंबाइन हो रही है, इसके अंदर दरमियान में ये ऑप्शन आ रहा है जिसमें वीडियो पर समझे बिजली गिरी हुई है, करंट गिरा हुआ है, तो इसको सेलेक्ट एक बार कर लेंगे आप दरमियान वाले को, जैसे सेलेक्ट किया हमारे पास डिफरेंट ऑप्शंस खुल गए, बर्न, ब्लर, ब्लिस, बॉक्स, ये खुल गई है, ठीक है। इसमें से भी हम कुछ भी ऐड कर सकते हैं।
या फिर हम ये करें कि जो गेट मोर लिखा हुआ है इस पर क्लिक करें। गेट मोर पे हमारे पास थ्री डी लाइक पैक नज़र आ रहा है हमें। हमने इसमें से फर्स्ट ऑप्शन सेलेक्ट कर लिया कि भाई ये फर्स्ट ऑप्शन नज़र आ गया। अब सेकंड वाले पे भी चेंज करना चाह रहे हैं, हमने सेकंड ऑप्शन सेलेक्ट किया और सेकंड ऑप्शन पे सीजम सेलेक्ट कर लिया। थर्ड ऑप्शन के लिए हमें करना है, थर्ड ऑप्शन के लिए हमने फ्लिप कर लिया। अब देखें शुरू से ज़रा वीडियो चला के देखें। वीडियो चलाने पर हमें नज़र आ रहा है कि ये देखें ये जो ऑप्शन है किस तरीके से, ये देखें रोटेशन स्टार्ट हो गई इसके अंदर। इसी तरीके से ये MFY Education के बाद ये देखें ये ज़बरदस्त ये आपके पास एनिमेशन है जो इसमें ऐड की जाती हैं। और भी इसमें एनिमेशन ऐड कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर वीडियो में हमें एनिमेशन ऐड करनी है तो वीडियो पे जाएं, इसको रोकें और वीडियो में जाने के बाद लेयर, लेयर में हम चलेगा किसके ऊपर भाई, लेयर में हम चले गए इमेज, बल्कि इमेज में आने की ज़रूरत नहीं है। अभी हमें इसमें क्या डालना है, इसमें डालना है म्यूज़िक, ठीक है। तो हम लेयर में, ये लेयर में नहीं आए बल्कि वीडियो में जाएं। वीडियो में आने के बाद राइट साइड में नज़र आ रहा है हमें कि म्यूज़िक का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर दें। अगर आपके पास पहले से साउंड्स मौजूद हैं तो क्लिक कर दें डाउनलोड के ऊपर। तो यहाँ से नहीं, ये साउंड मौजूद है हमारे पास। दोबारा देखते हैं, बिल्कुल इलेक्ट्रोनोमिया, वॉरियर, डिफरेंट टाइप के साउंड्स हैं। जो भी आपको समझ में आ रहा है आप कर दें इसके अंदर। फॉर एग्जांपल मेरे जेरी को समझ में आ गया, ये एन सी पी है, इस पर डबल क्लिक कर दें और ये ऐड हो गया, ठीक है। अभी ऐड करने के बाद हमें नज़र आ रहा है कि भाई हमें तो सिर्फ कितना चाहिए, हमें तो चाहिए इतनी सी लेयर। उसके बाद उस वीडियो को अपना साउंड है और ये हंड्रेड परसेंट जैसी इसके अंदर जेरी को इसकी टून ऐड हो जाएगी तो हम यहाँ से इसको कट कर दिया हमने। ज़रा गौर से देखिएगा, पहले हंड्रेड परसेंट होने दें ज़रा इसको। जैसे ही हंड्रेड परसेंट हो जाएगा लेयर ये नज़र आ जाएगी हमें, लेयर नज़र आ गई हमें, तो हमने इसको कट कर दिया, ठीक है। कट करने पर हमें नज़र आ गया कि भाई कट दूसरी जगह कहाँ से करना है, ये जो ऐड डाला हुआ हमने MFY Education यहाँ से कट करना है, दरमियान से कट कर दिया और दरमियान वाली लेयर को हमें उड़ा देना है। दोबारा क्लिक करेंगे और डिलीट के ऑप्शन पे जाएंगे, ये डिलीट हो गई दरमियान से। अभी कहाँ तक लेके जाना है, ये हमें वीडियो के स्टार्टिंग तक लेके जाना है। इस पर एरो रखेंगे, दोबारा सेलेक्ट करेंगे हम अपने जो म्यूज़िक को, उसको कट करेंगे left side third point third आपके पास मार्कर कट मार्कर है, इस पर क्लिक करें और राइट साइड वाला जो है इसको हमें डिलीट कर देना है कम्प्लीटली। हमने इसको डिलीट कर दिया। अब ये हमारे पास कम्प्लीटली हमारी वीडियो प्रिपेयर हो चुकी है, ठीक है, जिसको हमें प्रोड्यूस करवाना है। अब ये आखिर में भी हमें कुछ नज़र आ रहा है कि यहाँ पर भी एनिमेशन देनी है। यहाँ पर हमने बर्न की एनिमेशन दे दी, ज़रा एक बार चला के देख लेते हैं इसको।
टिल then अपना ख्याल रखें, अल्लाह हाफिज़।
ये आ गई बर्निंग एप्लीकेशन, देखें ज़बरदस्त।
अब ये वीडियो हमने पूरी की पूरी बना ली है। अब इस बनाने के बाद इस वीडियो को हमें क्या करना है, प्रोजेक्ट को प्रोड्यूस करना है। प्रोजेक्ट को प्रोड्यूस करने के लिए हम एक्सट्रीम राइट साइड पे जाएंगे, टॉप पर। टॉप पर देखें वीडियो का बटन है, इसको दबाएंगे। इसमें दो चीज़ें लिखी हुई हैं, सेव प्रोजेक्ट और प्रोड्यूस वीडियो। प्रोजेक्ट को सेव कर लिया हमने। सेव करने के बाद अब हम चाह रहे हैं इस वीडियो को प्रोड्यूस कर लें। इस वीडियो को प्रोड्यूस जैसे दबाएंगे तो हमारे पास कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, जिसमें सेव टू गैलरी लिखा होगा, share on Facebook, share on YouTube, more output options. तो हमने लेफ्ट साइड वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लिया, सेव टू गैलरी और एसडी कार्ड। जैसे क्लिक करेंगे तो इसके ऊपर हमारे पास ऑप्शन आ जाएंगे 360 पिक्सल्स के ऊपर, एच डी 720 या फुल एच डी 1080 पिक्सल्स के ऊपर। हमने कोई भी ऑप्शन सेलेक्ट कर लें, मैंने सेलेक्ट कर लिया फुल एच डी 1080 और इसको कर देंगे प्रोड्यूस। जैसे प्रोड्यूस करेंगे तो यहाँ पर ये वीडियो प्रिपेयरिंग होने स्टार्ट हो जाएगी। प्रिपेयरिंग चल रही है, प्रिपेयर होगी और उसके बाद अब इसकी एक्सट्रैक्शन स्टार्ट हो जाएगी। ठीक है, डिपेंड करता है कि ये कितना टाइम की है। अगर 1-2 मिनट की वीडियो है तो जल्दी से आपके तकरीबन 3 से 4 मिनट लेगा ये, लेकिन अगर आपकी 5 से 6 मिनट की वीडियो है तो तकरीबन इसके अंदर 5 से 7 मिनट लगेंगे वीडियो एक्सट्रैक्ट होने में। ठीक है।
देखिए आफ्टर एक्सट्रैक्शन तो हमारे पास ये ऑप्शन आ जाएगा कि ये वीडियो कंप्लीट हो चुकी है, हम इसको ओके करेंगे। ओके करने के बाद जब हम इसको देखेंगे तो ये हमारे पास हमारी गैलरी पे मौजूद होगी, ठीक है। तो ये हमारे पास I U P C multiple bonds, हमने वीडियो एक्सट्रैक्ट कर ली बाय यूजिंग PowerDirector साइबरलिंक। तो उम्मीद है कि आप लोगों को Power Director का यूज़ समझ में आ गया होगा कि how you edit your YouTube videos. अब हम इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियोस जो होंगे वो देखेंगे कि हम किस तरीके से हम अपलोड करते हैं अपने चैनल पे वीडियोस और किस तरीके से हम टैगिंग करते हैं ताकि हम अपने मैक्सिमम व्यूज़ बढ़ा सकें, ठीक है। तो जब तक अपना ख्याल रखें, टिल then अल्लाह हाफिज़।